इस वीडियो के अंदर गाइस रैगिंग क्या होती है, अगर किसी के साथ रैगिंग हो रहा है तो कैसे पहचाने कि ये रैगिंग है और रैगिंग होने पे हमें क्या एक्शन उठाना चाहिए, और मेरे साथ रैगिंग हुआ था तो कैसी रैगिंग हुई थी वो स्टोरी मैं आप सभी के साथ शेयर करूंगा कि मैंने क्या एक्शन लिया था कि नहीं लिया था, वो सभी चीजें मैं आपके साथ इस वीडियो के अंदर पूरा एकदम सच्चाई के साथ शेयर करूंगा। सबसे पहली बात तो भाई आप सभी को बताना चाहूंगा कि ये जो चैनल है ये इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स के लिए, डिप्लोमा के लिए, बीएससी वाले स्टूडेंट्स के लिए है। तो भाई सबको शेयर करो, सबको बताओ, फ्री ऑफ कॉस्ट लेक्चर से आराम से बच्चे आके पढ़े। मुझे भी अच्छा लगेगा कि मैं जो काम कर रहा हूँ बच्चों तक पहुंच रहा है, तो प्लीज हर ग्रुप में शेयर कर दो। अब बात करते हैं कि रैगिंग क्या होता है। रैगिंग अगर गाइस मैं बताना चाहूं कि ऐसी कोई भी चीज जिससे किसी का भी सेल्फ मोटिवेशन डाउन हो रहा है, उसको बुरा लग रहा है, उसको करने का मन नहीं कर रहा है, बट फिर भी वो जबरदस्ती करवाया जा रहा है, तो ऐसी चीजों को हम रैगिंग कहते हैं। मान लो जस्ट एग्जांपल कोई आपका सीनियर है या मतलब सेकंड ईयर है, थर्ड ईयर, फोर्थ ईयर है। जो फोर्थ ईयर वाले होते हैं उनको सुपर सीनियर कहा जाता है। अगर मैं फर्स्ट ईयर में हूं, फोर्थ ईयर वाला, तो उसको सुपर सीनियर कहा जाता है। तो सेकंड, थर्ड, फोर्थ ईयर का कोई बंदा है जो फर्स्ट ईयर वाले बंदे को जाके ये बोल रहा है कि मेरे सामने ना नजरें झुका के रखने का, मैं जब सामने से जाऊं ना तो नजरें ऐसे करके रखने का, और मुझे गुड मॉर्निंग बोलने का, जब भी मिलूंगा तो गुड मॉर्निंग बोलने का, मेरे कपड़े ये वाले कपड़े मेरे धो देने का, मेरा ये कर देने का, मेरा वो कर देने का। देखो गाइस, अगर हम कोई काम कर रहे हैं प्यार से, मतलब मेरा लगाव हो गया, एज अ भाई जैसा ट्रीट कर रहा हूं या कुछ ऐसा ट्रीट कर रहा हूं, तो मैं अपने आप वो काम कर रहा हूं, मैं अपने आप कोई मिल रहा है तो मैं गुड मॉर्निंग बोल रहा हूँ, गुड मॉर्निंग भैया या कुछ भी है, तो वो मेरे दिल से निकल रहा है। पर अगर कोई मुझे जबरदस्ती बोल रहा है, मैं उसको जानता भी नहीं, पहचानता भी नहीं हूं, बट वो बस सीनियर है, भले उस गधे को कुछ आता जाता नहीं, बट वो सीनियर है, इसीलिए बस उसको मुझे ये बोलना पड़ रहा है। तो मेरा अगर उससे मुझे बहुत बुरा लग रहा है, मेरा सेल्फ मोटिवेशन डाउन हो रहा है, तो भाई ये सभी रैगिंग है, ये सभी का सभी रैगिंग है। तो हमें क्या करना चाहिए? सबसे पहली बात तो गाइस आपको आपके एचओडी से जाके इसके बारे में कंप्लेन करना चाहिए। अगर एचओडी से कुछ नहीं हुआ तो आपको प्रिंसिपल तक पहुंच जाना चाहिए कंप्लेन करने के लिए। अगर वहां भी कुछ नहीं हुआ, ऐसा हो ही नहीं सकता कुछ नहीं होगा, क्योंकि गाइस आपको बताना चाहूंगा कि ये रैगिंग पहले बहुत ज्यादा होता था, पर पिछले कई सालों से धीरे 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 कम होना स्टार्ट हो गया, बिल्कुल ना के बराबर हो गया है, बिल्कुल ना के बराबर, क्योंकि इतने एक्शन, इतने स्ट्रिक्ट एक्शन इस पे हो रहे हैं ना, और इतने स्ट्रिक्ट एक्शन लिए जा रहे हैं कि अगर कोई ऐसा करता पकड़ा गया तो इवन उसका, उस सीनियर का जो सीनियर दिखा रहा है, कभी लाइफ में सीनियर पंथी दिखा नहीं पाएगा, क्योंकि उसका फ्यूचर पूरा बर्बाद हो सकता है। इवन बहुत बार वो जेल भी जा सकता है, कॉलेज से निकाला जा सकता है, जेल भी हो सकता है, केस भी हो सकता है। तो भाई इतना स्ट्रिक्ट एक्शन होने लगा, इसीलिए धीरे धीरे रैगिंग ना के बराबर हो गया। फिर भी कहीं हो रहा है तो मैंने सबसे पहले बोला कि एचओडी से जाके बात करो, एचओडी से बात करने का तो कुछ भी एक्शन नहीं होता, प्रिंसिपल से मिलो, प्रिंसिपल करेगा, अगर नहीं किया तो उसकी भी जॉब जा सकती है, अगर आगे पता चला ना, आगे बात पहुंच गई तो उसकी जॉब भी जा सकती है। उसने भी एक्शन नहीं लिया तो भाई आप सिंपल सी बात है, नजदीक के पुलिस स्टेशन में कंप्लेन करो, या तो वन डबल जीरो पे कॉल कर दो। अगर हॉस्टल से निकल नहीं पा रहे तो वन डबल जीरो पे कॉल करके इन्फॉर्म करो। अगर वो भी नहीं होता तो एक वेबसाइट दूंगा, उस वेबसाइट पे अपनी चीजें भेज दो, उनकी बैंड बज जाएगी। अगर नहीं फिर भी हुआ, आपके सर यहां खड़े हैं, एक छोटा सा वीडियो बना के मेरे तक पहुंचा दो, जिनको ज्यादा सीनियर की हवा लगी पड़ी हुई है उनका वो खत्म कर देंगे, पूरा डायरेक्ट ही वायरल कर देंगे। देखो रिलेशन हम भी थे, हम भी सेकंड में थे, थर्ड में थे, फोर्थ में थे, पर जो भी हमारे जूनियर्स आते थे हम उनसे एकदम भाई की तरह ट्रीट करते थे कि रिलेशन अपने आप बनेगा तो रिस्पेक्ट अपने आप निकलेगा। जबरदस्ती बोलूंगा मेरे को सर बोल, मेरे को गुड मॉर्निंग बोल, मेरे को ये बोल, ये निकलता है क्या? प्यार से चीजें निकलती है, प्यार से। और ये निकलना भी जरूरी, थोड़ी दोस्त की तरह ट्रीट करो यार, जरूरी थोड़ी है कि भाई वो भी पढ़ने आया, वो भी दूर से आया, तुम भी दूर से आए थे कभी, और दूर से जाने के बाद हमें डर लगता है, एक तो बच्चा नया रहता है उस जगह पे, वैसे ही वो थोड़ा डरा सहमा सा रहता है, और ऊपर से अगर ये हरकतें हो गई तो बच्चा और डिमोटिवेट हो जाता है, उसका पढ़ाई में मन नहीं लगता। तो भाई अगर ऐसा कुछ भी होना तो कोई नहीं तो आपके सर खड़े हैं, बस वीडियो बना के मेरे इंस्टाग्राम पे भेज देना, उनको हम वायरल ही कर देंगे पूरे सिस्टम से। तो बिल्कुल टेंशन मत लेना, आपका सर आपके साथ खड़े। अब मैं अपनी स्टोरी बताता हूँ कि मेरी स्टोरी इसके पीछे की क्या थी। देखो गाइस, मैं जब गया था, मैं कॉलेज का नाम नहीं बोलूंगा, तो जब मैं गया था तो हमारे यहाँ बहुत ज्यादा फैला था, बहुत ज्यादा, मतलब रैगिंग बहुत नेक्स्ट लेवल की थी। और वो रैगिंग भी किस तरह की थी कि अगर आप पहचानते भी नहीं हो अपने सीनियर को, सुपर सीनियर को, तो भी अगर आपके सामने से गुजर जाते हैं तो उनको गुड मॉर्निंग बोलो, उनके सामने से नजरें आंखें मिला के बातें नहीं करनी है। अगर वो जो काम करते हैं वो काम आपको करना है, वो अगर आपको खड़े होने के लिए बोले तो खड़े हो जाना, वो बोले ये करना है तो वो करना, मतलब जो चीजें, भले उन गधों को ठीक से लिखने तक नहीं आता है, भले चार चार केडी लेके बैठे हैं, बट फिर भी उनकी बातों को अगर फॉलो नहीं करोगे तो आपके साथ आगे आपको बहुत ज्यादा परेशान करेंगे। तो ऐसी चीजें हुई। जब मैं गया तो मेरा, मेरे, मेरे ग्रुप के भी कुछ लड़के थे, तो आप सभी को मैंने ऑलरेडी बताया कि मैं पीजी में रहता था, मैं हॉस्टल में नहीं रहता था। जनरली ये जो केसेस होते हैं ना हॉस्टल के अंदर होते, तो मैं पीजी में रहता था, तो मुझे ये हैबिट बिल्कुल नहीं थी, और मुझे हैबिट थी भी नहीं कि मैं, मैं अगर मेरा किसी से कनेक्शन नहीं है तो मैं उसको किस तरह से इस तरह का रिस्पेक्ट दे सकता हूँ, किस तरह से इस तरह, ये जबरदस्ती वाला नहीं हो सकता कि मैं पहले दिन जाऊं ऐसा वैसा करने लगूं, कुछ नहीं। वो प्यार अगर वो, वो अगर मेरे को एज अ भाई की तरह ट्रीट करने लगा तो ये प्यार अपने आप निकलना स्टार्ट हो जाएगा, बट ऐसा नहीं हुआ। तो जब सीनियर्स को ये लगने लगा कि ये जो ग्रुप के कुछ बंदे हैं वो इस तरह से रिएक्ट कर रहे हैं, हमारा इंसल्ट कर रहे हैं, हम सुपर सीनियर, सुपर सीनियर मतलब फोर्थ ईयर के लोग, तो second year, third year, fourth year के बहुत सारे लोग, मैं जहां पढ़ता था वहां हर स्टेट के बच्चे आके पढ़ते थे, जिस कॉलेज में मैं पढ़ा हूं इंजीनियरिंग, हर स्टेट के बच्चे पढ़ते थे। तो सभी लोग इकट्ठा हो गए कि मेरा इंसल्ट हो रहा है, मेरा इंसल्ट हो रहा है। तो भाई सभी लोग ने ग्रुप बना लिया। हम एक ढाबे पे बैठे थे, हम दोपहर का लंच कर रहे थे, ओके, तो वो लोग सब इकट्ठा होके इधर आ गए।
बोलते तुम लोग हम लोग का इंसल्ट कर रहे हो, तुम्हें समझ में नहीं आता, तुम्हें ये वो, सब लोग पहले खड़े हो जाओ। तो हम लोग पहले खड़े हो गए, चलो मतलब अपने से बड़े इतना तो रिस्पेक्ट देना है। पर जब वो उल्टा सीधा बोलना स्टार्ट किया तो देखो मैं उस समय थर्टी नाइन के जी का मेरा वेट था, फर्स्ट ईयर में भी थर्टी नाइन के जी का मैं इतना ही था, और थोड़ा यहाँ से गया तो डरा सहमा था बहुत ज़्यादा। तो फिर इसके बाद मुझे थोड़ा डर सा लग रहा था, पर मेरे ग्रुप के अंदर ना दो चार बंदे ना बहुत धागड़ बंदे थे, बहुत, जो सच है वो बता रहा हूँ, बहुत धागड़ बंदे थे। अब उनकी वो जब वो बोलते नहीं क्यों, मतलब क्या हमने क्या गलती की, बोलते नहीं तुम लोग हमारे सामने से आंखें से आंखें मिला के बात करते हो, गुड मॉर्निंग नहीं बोलते। उनको शर्म भी नहीं आ रहा था, ऐसी बातें हमसे कर रहे थे कि आपके सामने इतने छोटे छोटे आपके भाई जैसे, पर वो हमसे बोल रहे थे। मैं कुछ नहीं बोल पाया, पर मेरे साथ जो बंदे थे वो आंसर देना स्टार्ट किया। जब वो आंसर देना स्टार्ट करे तो मेरे अंदर भी वो जोश आ गया। मैंने बोला कि हम नहीं बोलेंगे, ये चीजें प्यार से आती है। फिर वो गुस्से गुस्से में चले गए। फिर भी उन्होंने एक बार हमें एक जगह बुलाया, बिना मतलब के क्वेश्चंस खड़ा किया, बिना मतलब के क्वेश्चंस पूछना स्टार्ट किया। और हम फर्स्ट ईयर में सेकेंड ईयर थर्ड ईयर के क्वेश्चन पूछ, मतलब उनका इनडायरेक्टली था कि हमें डिमोटिवेट करे, हमें मतलब जबरदस्ती परेशान करे। पर वहां उस जगह पे जब दूसरी बार उन्होंने बुलाया तो हम स्ट्रिक्ट एक्शन हमने लिया। हम बोले कि हम आपका कंप्लेन कर देंगे। पर उनको कैसा लगता था ये लोग क्या कंप्लेन करेंगे, फर्स्ट ईयर के बच्चे डरे सहमे रहते, क्या प्रिंसिपल के पास जाएंगे। तो उस समय भी जो केस हुआ, जो दूसरा वाला, जब हमें बहुत सारे क्वेश्चन सेकंड थर्ड ईयर के पूछे जा रहे थे, हम कुछ नहीं बोल पा जा रहे तो हमें इंसल्ट फील करवाया जा रहा था। फिर वहां भी हम कुछ नहीं बोले। पर तीसरी बार जब ये केस होने आया कि बहुत सारे लोग फिर से इकट्ठा होकर परेशान करने के मूड में एकदम आ गए, तो इनको परेशान करना, जब तक ये झुकेंगे नहीं तब तक इनको परेशान करेंगे। हमने जाके कंप्लेंट डाल दिया। हमने बोला जो होगा देखा जाएगा, क्योंकि अब देखो उस समय भाई मैं बता रहा हूँ ना सभी की, मुझे इतना भी नहीं पता था कि रैगिंग में इतना स्ट्रिक्ट रूल है, अगर मैं कर दूं तो इनकी इतनी बैंड बज सकती थी, मुझे नहीं पता था, मुझे बिल्कुल नहीं पता था, क्योंकि थोड़े डरे सहमे रहते थे कि नए जगह पे गए तो उनको इतना साल हो गया था। फिर फाइनली फिर भी हमने जाके एचओडी से कंप्लेन कर दिया कि ऐसा ऐसा सर हो रहा है, ये हो रहा है, और बात प्रिंसिपल तक पहुंच गई। तो उनके ग्रुप का एक बंदा था जिसको बाहर भी निकाल दिया गया, और ये हमें नहीं पता था कि उसको बाहर कर दिया गया था। चार दिनों के बाद जब हमें पता चला कि एक सीनियर था जिसको बाहर कर दिया गया, तो हमारे ग्रुप को, हमारे ग्रुप में थोड़ा दया भी था, भले उनके अंदर फीलिंग नहीं थी पर हमारे अंदर फीलिंग थी कि नहीं ऐसा हमारे कारण किसी का फ्यूचर बर्बाद नहीं होना चाहिए। हमने जाके रिक्वेस्ट किया कि सर एक बार छोड़ दो और ऐसा मत करो, उसको वापस ले लो। तो उसको वापस भी लिया गया। और उसके बाद कंटिन्यू हमने कभी मतलब हमारे अंदर एक मोटिव, हमें समझ में आ गया कि अगर हम इनसे डरेंगे तो ये हमें और डराएंगे, पर उसके लिए डट के अगर लड़, लड़ते रहेंगे ना तो ये हमें परेशान बिल्कुल नहीं करेंगे, बिल्कुल परेशान नहीं करेंगे। तो भाई धीरे धीरे चीज़ें ठीक होती गई, उनको पता चला कि गलत चीज़ों में हम लोग खड़े, हम लोग गलत चीज़ों को बिना मतलब वो करने वाले नहीं, दबने वाले लोग नहीं है, और धीरे धीरे वो चीज़ें खत्म होती गई। और जैसे ही मैं second year, third year, fourth year में मैं पहुंचा, हम लोगों ने, हमारे ग्रुप ने वो चीज़ें बिल्कुल वहाँ ख़त्म करना स्टार्ट किया। हमने बोला ये चाहिए ही नहीं, अगर कोई आ रहा है उसको प्यार से ट्रीट करो, दोस्त बना के करो, वो नए जगह से उसको फीलिंग होनी चाहिए कि हाँ मेरे भाई लोग मेरे दोस्त लोग हैं। और धीरे धीरे जिस कॉलेजेस में हम लोग थे, धीरे धीरे फोर्थ ईयर पहुंचने पहुंचने तक पूरा खत्म हो गया। और आज भी मुझे पता चलता है कि अब रैगिंग जैसी वहाँ कोई चीज़ नहीं है, जबकि पहले बहुत ज़्यादा बुरा हाल था, बहुत ज़्यादा, अब कुछ भी नहीं है, क्योंकि अब वो वो चीज़ें स्टार्ट हो चुकी थी। क्योंकि हम सेकेंड ईयर थर्ड ईयर में गए तो पीछे वाले बच्चे बच्चों को हम उसी तरह रखते थे, फोर्थ ईयर में गए तो बच्चे वैसे ही थे, तो वैसा ही सीन स्टार्ट हो गया। जो हमसे सुपर सीनियर थे तो उनके साथ भी वैसा हुआ था, तो वो भी वैसा रिएक्ट करते थे। तो इस तरह से वहां एक ये चीजें स्टार्ट हो गई। तो भाई कभी भी अगर आपके साथ ऐसा होता तो मैंने बहुत सारे एक्शन बताए, उस तरह से करना। अगर फिर भी कुछ नहीं होता तो आपके सर आपके साथ खड़े हैं, बस एक वीडियो भेज देना, बाकी सब काम मैं देख लूंगा, बिल्कुल टेंशन लेना नहीं है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys, जय हिंद दोस्तों।